नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा घरेलू नाचुरल नुस्का जिससे आपका टेस्टोस्टरोन लेवल बहुत बढ़ जाएगा बिना किसी सप्लिमेंट के बिना किसी मेडिसेन के आपको सिर्फ वो जो कुछ नुस्के मैं बताने आपको एक छोटा सा काम करना है आप दूद पीते होंगे नहीं पीते तो सबसे पहले आदा डाल लीजे दूद पीने की एक बार और वो एक बार कब रात को सोते समय यानि आपको क्या करना है आपको रात का जो डिनर है उसे कम कर देना है अमाउंट बिलकुल हाफ कर देना आप खाते हो ताकि वो दूद आप अच्छे से पी पाओ और वो डाजेस्ट हो पाए हमें करना क्या है सबसे पहले आपको एक गलास दूद लेना है और आदा गलास पानी लेना है आपको दोनों को मिक्स करना है एक पान में और उसके अंदर आपको डाल देना है चुआरे आप 4-5 चुआरे डाल दीजे अब बहुत सारे लोगों के मन में आ रहा होगा कि स कशक करम हो गर्मियों को मैं ऐससले जाएगा तो अगर अप कर देना यह निकूल बल्कुल अख्सान करना तो सबसे पहले मैं प्रोसेस बताता हूँ, आपको एक ग्लास दूद लेना है, आदा ग्लास पानी उसमें मिलाना है, और उसके अंदर दो से तीन छुवारे आपको डाल देने हैं, इसको आप उबालिए और तब तक उबालिए जब तक आपको आदा ग्लास पानी आपने डाल चीनी डालते हैं, चीनी का प्रयोग नहीं करना है, आपको प्रयोग करना है धागे वाली मिश्री का, अगर गर्मी है तो खास तोर पर आपको सिर्फ धागे वाली मिश्री का ही प्रयोग करना है, सर्दी में आप किसी भी चीज का प्रयोग कर सकते हैं, चाहें आप उसमें खा उसके बाद आपको इसका सेवन करना है आप इसका लगातार 15-20 दिन सेवन करें इंप्रूवमेंट आपको खुद फील हो जाएगी नजर आ जाएगी यह मेरा कमिटमेंट है पहला नुसका आप नहीं कर पारें किसी भी कारणवज कि आपको दूद अच्छा नहीं मिलता है या अब हम बात करते हैं दूसरे नुसके की दूसरे नुसके में सबसे एक इंपॉर्टन और मज़दा चीज़ बताता हूँ एक फल है जो गर्मियों का खासतार पर फल है और उसे खाने में बड़ा मज़ा आता है जिसका नाम है तर्बूज और कर्बूज दूनों ही आपके ट आपको केवल उन भीजों को लेना है उसका पाउडर बनाना है उसके साथ आपको मिश्री आड़ कर देनी है यानि आदा चमच तर्बूज के बीच का पाउडर और आदा चमच मिश्री दोनों को मिक्स करें पानी के साथ इसका सेवन करें आपका टेस्टो स्ट्रों लेवल बहुत ही अद्बुत तरीके से बढ़ते हुए आप देख सकते हैं अगर आप इस नुस्के को भी नहीं करना चाहते हैं तो एक तीसरा नुस्काज आपको बताता हूँ ध्यान से समझेगा और एक बार अगर आपने उसका सेवन कर लिया लगातार 15 से 20 दिन तो चमतकारी रिज से 20 दिन इसका सेवन नियमत रूप से कर लेते हैं तो आपका ठेस्रोस्टृरॉं लेवल बहुत ही अद्बुत तरीके से बढ़ते हुए आप देख सकते हैं इन तीनों में से जोनसन इसका पसंद आये उसका सेवन आप करे और इसको नियमत रूप से करें इसमें बिलकुल सेवन करते हैं और खास तोर पर अगर आपकी एज बढ़ती जा रही है और उस वक्त आप इसका सेवन करना लगाता शुरू कर देते हैं तो कुछ महीनों में आपकी बॉड़ी का एनरजी लिवल, एक्टिविटी लिवल, इवन टेस्टोस्टरॉन लिवल बहुत ही शांदार आपको देखने को मिलेगा अब इन नुस्कों के बारे में जानके तो आपको बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन एक चीज़ और बताता हूँ, अगर आपके मन में किसी भी तरीके का कोई डाउट है, अगर कोई कोशन है जो आपको बार-बार परिशान कर रहा है, कोई शक है, कोई आपका बहुत ज़्यादा डर है, तो आप नीचे जीके नंबर पर बेफिक्र होकर कॉल करें भारत हूपथी के डॉक्टर्स को, आपकी परसनल डिटेल्स को हमेशा सीक्रेट रखा जाता है हमारे द्वारा, और हमारे डॉक्टर्स आपको free of cost एडवाइस करेंगे, आपकी समस्या का समधान आपको देंगे, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइप ज़रू करें, जादा से जादा इस वीडियो को शेयर करें वट्साप के माद्यम से, एसी और वीडियो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें,